हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है और आज मैं आप लोगों को Simple Present Tense का प्रयोग बताने जा रहा हूं। तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Simple Present Tense का कई मामलों में यूज होता है, तो मैं आपको एक एक रूल बताऊंगा। इस वीडियो को कृपया अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहला यूज होता है जनरल ट्रूथ को दिखाने के लिए, या जिसे हम यूनिवर्सल ट्रूथ भी कहते हैं, यानी कि जिसे हम झुठला नहीं सकते हैं, जो बात बिल्कुल सत्य है। जैसे सूरज पूरब में उगता है तो सूरज पूरब में ही उगता है और पश्चिम में ही डूबता है। हम यह नहीं कह सकते हैं कि सूरज पश्चिम में उगता है। तो यह विश्वव्यापी सत्य है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो इस चीज़ को दिखाने के लिए Simple Present Tense का प्रयोग करते हैं। सूरज पूरब में उगता है तो यहाँ पर सब्जेक्ट सूरज है, और मैंने इससे पहले भी Simple Present Tense बताया था Translation के द्वारा, जिसमें मैंने आपको एक एक चीज़ बताया था, तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ। फिर भी मैं इस वीडियो में भी आप लोगों को बता देता हूँ कि सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लिखना होता है, उसके बाद वर्ब लिखना होता है, और यदि subject third person singular number यानी कि ही, सी, इट और कोई एक व्यक्ति या वस्तु है तो आपको वर्ब में एस या ई एस लगा देना है और उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखना है। मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, subject plus verb, S E S लगेगा तो लगा देना है, प्लस ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर सूरज सब्जेक्ट है तो यहाँ पर हो जाएगा the sun rises in the east. यहाँ पर एस लगा क्योंकि सूरज अकेला है, एक है, सिंगुलर नंबर है। The sun rises in the east. पृथ्वी सूरज के चारों ओर घूमती है, यह भी एक ट्रूथ है, सच्चाई है। तो यहाँ पर हो जाएगा the earth revolves around the sun. Ganga नदी हिमालय से निकलती है, यह भी एक सच्चाई है। यहाँ हो जाएगा the river Ganga originates from the Himalaya. Habitual actions, जो हमारी आदतें होती है उसे दिखाने के लिए हम लोग Simple Present Tense का प्रयोग करते हैं। जैसे मैं सुबह पाँच बजे उठता हूँ तो यह हमारी आदत है। I get up at five o'clock in the morning.
प्रत्येक रविवार को हम लोग क्रिकेट खेलते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा एवरी संडे, और जब एवरी लगता है तो ऑन एवरी संडे कभी नहीं होता है, हमेशा होता है every Sunday we play cricket. मेरा भाई झूठ नहीं बोलता है, यह भी एक आदत है, तो यहाँ पर हो जाएगा माई ब्रदर डज नॉट, एक भाई है तो डज नॉट लगेगा, my brother does not tell a lie. Rituals और कस्टम्स यानी रीति रिवाज को दिखाने के लिए भी हम लोग Simple Present Tense का प्रयोग करते हैं। जैसे हम लोग होली में रंग खेलते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा वी प्ले कलर्स ऑन या एट का भी यूज कर सकते हैं होली। हम लोग दिवाली में दिया जलाते हैं, we light diyas on Diwali. 15 अगस्त को पूरा भारत स्वतंत्रता दिवस मनाता है, तो यहाँ पर हो जाएगा द एंटायर इंडिया या the whole India celebrates the Independence Day on fifteenth August. Characteristics यानी कि विशेषताएँ दिखाने के लिए Simple Present Tense का प्रयोग होता है। जैसे नदी हमारे जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, तो यह नदी की खासियत है, तो यहाँ पर हो जाएगा the river plays an important role in our life. The river plays an important role in our life, ये विशेषताएँ हैं। सोना गर्म करने पर पिघलता है, तो यह सोना की विशेषता है, तो यहाँ पर हो जाएगा गोल्ड मेल्ट्स ऑन हीटिंग। पानी 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलता है, तो यहाँ पर हो जाएगा वाटर, जिसे गिन नहीं सकते हैं उसमें एस लगा देना है, water boils at 100 degree Celsius. जो भी कहावतें होती है, प्रोवर्ब्स या सेइंग्स होता है, तो उसमें भी हम लोग Simple Present Tense का प्रयोग करते हैं। जैसे कड़ी मेहनत कभी बर्बाद नहीं जाता है, तो इंग्लिश में एक कहावत है hard work never goes in vain.
अनुपस्थिति दिल में और लगाव पैदा करती है। बस मैंने यह एक इक्विवेलेंट सेंटेंस लिखा है Hindi में। इंग्लिश में होता है absence makes the heart grow fonder. Absence makes the heart grow fonder, यानी जब इस दुनिया में कोई नहीं रहते हैं या हमें छोड़कर चले जाते हैं तो उनकी बहुत याद आती है। एक खराब काम करने वाला अपने ही औजार से झगड़ता है। तो इंग्लिश में एक कहावत है, a bad workman quarrels with his own tools. To represent fixed future actions. यदि भविष्य में कोई भी काम फिक्स है या तिथि फिक्स है, डेट फिक्स है कि इस दिन को यह चीज़ होगा, तो उसे दिखाने के लिए हम लोग फ्यूचर टेंस के बदले Simple Present Tense का प्रयोग करते हैं। जैसे कल वे लोग दिल्ली के लिए रवाना होंगे, तो यह प्रोग्राम जो है बिल्कुल फिक्स्ड है, तो यहाँ पर हो जाएगा they leave for Delhi tomorrow. कल प्रधानमंत्री देश को संबोधित करेंगे, यह भी बिल्कुल फिक्स्ड है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा the prime minister addresses, addresses the nation tomorrow. तो यहाँ पर एड्रेसेस होगा, प्राइम मिनिस्टर सिंगुलर नंबर है और इस चीज़ को हम लोग Simple Present Tense में लिखेंगे। हमारा स्कूल सोमवार को पुनः खुलेगी, our school रीओपन्स हो जाएगा on Monday. In conditional clauses future tense की जगह जो है हम लोग Simple Present Tense का प्रयोग करते हैं। जैसे यदि तुम मेहनत करोगे तो सफलता पाओगे, तो यहाँ पर करोगे पाओगे दोनों सेम लग रहा है, लेकिन एक को हम लोगों को Simple Present Tense में लिखना होगा जो सब ऑर्डिनेट क्लॉज है। सब ऑर्डिनेट क्लॉज क्या होता है कि जिससे पूरा सेंस नहीं निकलता है, लगता है कि आगे और कुछ बोलना चाहिए। जैसे यदि तुम मेहनत करोगे, यहीं तक बोलिए तो लगेगा सेंटेंस पूरा नहीं हुआ। If you work hard you will get success.
यदि मैं यह घर बेचूंगा तो एक नया घर खरीदूंगा। If I sell this house I will buy a new house. तो एक चीज़ याद रखेंगे कि यदि वाला जो इफ़ से जुड़ा हुआ है उसे हमने किस टेंस में लिखा है? Simple Present Tense में। यदि वर्षा होगी तो हम लोग बाहर नहीं जाएंगे। If it rains हम लोग बाहर नहीं जाएंगे। We shall not go out. तो इस तरह से Simple Present Tense का प्रयोग होता है और यह कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस तरह से समझना बेहद ही ज़रूरी है। मैंने आप लोगों को Hindi से समझाने का प्रयास किया है और इसी तरह से खास अंदाज में इंग्लिश सीखने के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि अभी तक आप लोगों ने मेरे दूसरे वीडियोज़ को नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, मेरे सभी वीडियोज़ बहुत ही अच्छे होते हैं और आपको 100% समझ में आएगा, दैट्स फॉर श्योर। तो आप लोग सभी वीडियोज़ को ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। All right dear students and friends, thanks for watching, have a great day, enjoy yourself.